तो दोस्तों आज के video में हम electric iron का संपूर्ण wiring connection करके आपको दिखाने वाले हैं और साथ ही साथ आपको कई महत्वपूर्ण बातें भी बताने वाले हैं, जैसे कि कॉइल को कैसे चेक किया जाता है, नए कॉइल कैसे लगाया जाता है और नए कॉइल लगाते समय आपको ऐसा क्या करना चाहिए जिससे कि आपके electric iron के बॉडी में करंट कभी भी ना आए। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Amar और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel mechanical search. तो चलो तो वीडियो को स्टार्ट करता हूँ पूरा टाक से। तो दोस्तों अगर आप भी iron का वायरिंग करने जा रहे हैं तो मैं आपको बता दूं कि वायरिंग का स्टार्ट इसका स्विच से होता है, ठीक है। इसका कॉइल का connection बाद में होता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका वायरिंग करना स्टार्ट करेंगे। तो इसका स्विच से पहले इसका वायरिंग करेंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पर कॉपर का वायर ले लिया है दोस्तों। इसका जो वायर था वह ख़राब हो चुका है, तो हम यहाँ पर कॉपर का तार यूज कर रहे हैं। दोस्तों आपको सिर्फ कॉपर का ही वायर यूज करना है, अगर वो पहले वाला वायर ख़राब हो चुका हो तो। तो यहाँ पर इसका आप देख सकते हैं हैंडल में जो होल है उस होल से यहाँ पर जहाँ पर स्विच लगता है वहाँ पर आपको बाहर निकाल लेना है। ये जो सप्लाई वायर है ना उसे बाहर निकाल लेना है। अब क्या करना है, सप्लाई वायर में दो वायर है तो आपको दो वायरों में से किसी भी एक वायर को स्विच के किसी भी एक वायर में आपको कनेक्ट कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम स्विच के किसी भी एक पॉइंट में यहाँ पर कनेक्ट कर दिया, ठीक है। अब इसके बाद आपको छोटा सा एक वायर और लेना है, तो इस छोटे से वायर को आपको इस स्विच के दूसरे टर्मिनल में यहाँ पर जोड़ देना है। तो इससे क्या होगा, हमारा जो सप्लाई होगा वह स्विच को हम जब ऑन ऑफ करेंगे तो उसके थ्रू connection आगे जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको पहले स्विच में connection कर लेना है। अब इसके बाद हम स्विच को यहाँ पर लगाएंगे, जहाँ पर स्विच हमारा लगता है इसके बॉडी में यहाँ पर हम नट को यहाँ पर लगा देते हैं, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से हमने इसका नट को लगा दिया है। अब यहाँ पर दो सप्लाई वायर जो है वह इधर निकल चुका है। अब दोस्तों इसके बाद हमें अगला स्टेप, हमारा अगला स्टेप क्या होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं iron का जो बॉडी है ना, यहाँ पर दो इस नट बोल्ट लगा हुआ है, तो इस नट बोल्ट को आपको बाहर निकालना, ठीक है। तो चलिए हम यहाँ पर फटाफट से यहाँ पर जो नट बोल्ट है उसे बाहर निकाल लेते हैं। तो इस तरह से हमने इसको फाइनली बाहर निकाल लिए। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं इसके अंदर छोटा छोटा एक दो वाशर रहता है। तो दोस्तों इस तरह से आप देख सकते हैं एक छोटा वाशर रहता है, तो इस वाशर के साथ वायर को यहाँ पर ऐंठ कर मोड़ कर यहाँ पर कनेक्ट किया जाता है। मगर दोस्तों इसका जो कॉपर का तार हम यूज़ कर रहे हैं वह मोटा है, तो इसमें नहीं जाएगा। तो हम कॉपर का तार को छील कर एक इस तरह से सर्कल जैसे तैयार कर लिया है, आप देख सकते हैं। तो हम इसको डायरेक्ट नट जो नट है उसके अंदर यहाँ पर लगाएंगे, ठीक है। तो आपको इस तरह से पहले वायर को छील कर इस तरह से सर्कल तैयार कर लेना है। तो हम यहाँ पर छोटा वाशर है उसको पहले लगाकर इस वायर को यहाँ पर लगाए हैं। उसके बाद जो दूसरा वाशर है दोस्तों उसे भी यहाँ पर इस तरह से लगा लेते हैं। अब इसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं जो चीनी वाला वाशर है, आप देख सकते हैं ये जो व्हाइट वाला आप देख सकते हैं, इसको पहले यहाँ पर लगा देना है। इसके बाद यहाँ पर जो बॉडी में जो दो होल है उसमें क्या किसी भी एक होल में आपको यहाँ पर लगा देना है। और इसका पीछे से दोस्तों, हाँ इसके पीछे से आपको जो दूसरा इसका वाशर है उसको भी यहाँ पर लगा देना है। और इसके बाद इसका जो छोटा इस नट होता है उसको यहाँ पर लगाकर अच्छे से टाइट कर देना है।
तो दोस्तों इस तरह से हमने इसका जो एक वायर का connection कर दिया है। तो दोस्तों ठीक इसी तरह से हम जो दूसरा वायर बचा हुआ है ना उसे भी ठीक इसी प्रकार से यहाँ पर connection कर देते हैं। तो यहाँ पर हमने दोनों वायरों का connection कर दिया है। अब दोस्तों इसका इंडिकेटर का connection करना है। तो दोस्तों इसमें इंडिकेटर था वह ख़राब हो चुका है तो हम इसमें connection नहीं कर रहे हैं। अगर इंडिकेटर है आपके iron में तो आपको इन दोनों पॉइंट में ही एक एक वायर को आपको जोड़ना है, ठीक है, अगर इंडिकेटर है तो। तो इस तरह से हमने इसको लगा लिया है। अब इसका पीछे का यहाँ पर जो नट बोल्ट होता है उसे लगाकर अच्छे से यहाँ पर टाइट कर देते हैं। तो हमने यहाँ पर दोनों नट को लगाकर यहाँ पर टाइट कर दिया है। अब इसके बाद जो तीसरा नट यहाँ पर लगता है ना दोस्तों, यहाँ पर उसे भी यहाँ पर लगाकर टाइट कर देते हैं। तो इस यहाँ पर इस तरह से इसका जो स्विच का वायरिंग है वह फाइनली हो चुका है। अब इसके बाद बारी आता है कॉइल का connection करने का। तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि कॉइल अगर ख़राब होता तो उसे आप कैसे चेक करके जान सकते हैं कि वह ख़राब हो चुका है या नहीं। तो सबसे पहले हम ये जो ख़राब कॉइल है ना उसे यहाँ पर पहले बाहर निकाल लेते हैं। तो इस तरह से हमने इसे बाहर निकाल लिया। आप देख सकते हैं यह टूट चुका है, यहाँ पर से पुराना हो चुका है दोस्तों, यह ख़राब हो चुका है। और ये ख़राब है उसे आप कंफर्म करना चाहते हैं कि यह ख़राब है कि नहीं, तो आपको क्या करना है, आपको मल्टीमीटर लेना है और इसको कंटिन्यूटी मोड पर यहाँ पर सेट कर देना, ठीक है। तो हमने यहाँ पर कंटिन्यूटी मोड पर सेट कर दिया। आपको करना क्या है, जो कॉइल का दो टर्मिनल होता है उन दोनों टर्मिनल पे आपको दोनों प्रॉपर इस तरह से रखना है। ऐसा करने से यहाँ पर रीडिंग शो करना चाहिए अगर कॉइल सही रहेगा तो, मगर यहाँ पर किसी भी तरह का रीडिंग शो नहीं कर रहा है, यानी कि ये जो कॉइल था ना वह ख़राब हो चुका है। तो इस तरह से आप चेक करके पता लगा सकते हैं कि कॉइल ख़राब हो चुका है या नहीं। तो अब दोस्तों बारी आता है, इसके बाद हम यहाँ पर नए कॉइल लगाने वाले हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं नए कॉइल है हमारे पास, यह 450 वाट का है। तो दोस्तों हम चलिए हम आपको दिखा देते हैं कि जो नया कॉइल होता है इसमें कैसा रीडिंग शो करता है। तो यहाँ पर हम मल्टीमीटर के थ्रू यहाँ पर दोनों टर्मिनल में चेक करके देखते हैं। तो आप देख सकते हैं इसमें 155 इसमें रजिस्टेंस शो कर रहा है, यानी कि ये जो कॉइल सही है इसमें रीडिंग शो कर रहा है। तो दोस्तों अब यहाँ पर हम बात करेंगे कि कॉइल को लगाया कैसे जाता है और इसे कैसे लगाएं कि इसमें करंट कभी भी नहीं आए, ठीक है। तो आपको कॉइल को इस तरह से लगाना है, जो दो बोल्ट दिया गया है तो आगे की तरफ को आपको चिपका कर रखना है इस तरह से, ठीक है। आप देख सकते हैं जो बोल्ट में चिपका कर इस तरह से रखना है। तो इस तरह से आपको बीचों बीच लगाना है। अब दोस्तों यहाँ पर हम बात करते हैं कि आखिर हमारे electric iron में करंट आते क्यों हैं, कहाँ से आते हैं, इसमें क्या गलती होता है कि करंट आता है। तो यहाँ पर हम समझ लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं जो दो टर्मिनल होता है ना, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो ग्लास का पट्टी लगा होता है जो कि हीट प्रूफ होता है वह टूट जाता है, यहाँ से टूट जाता है और हमें पता नहीं चलता। जब हम नए कॉइल लगा रहे होते हैं तो यहाँ पर से टूट जाता है, थोड़ा बहुत लगा हुआ रहता है और ये जो टर्मिनल होता है इसके बॉडी के साथ टच होने लगता है, जिस कारण से हमारा जो electric iron होता है ना वह शॉर्ट मारने लगता है। तो आपको क्या करना है, आपको ऐसा क्या करना चाहिए कि अगर इसका जो ग्लास है वह टूट भी जाए तो इसमें करंट ना आए। तो इसके लिए आपको क्या करना है, जो पुराना कॉइल है ना दोस्तों, यहाँ पर आप देख सकते हैं इसमें का जो ग्लास वाला पट्टी है जो कि हीट प्रूफ होता है उसे आपको इस तरह से तोड़ कट कर लेना है और इसके बीचों बीच यहाँ पर आपको रखना है, ठीक है। आप देख सकते हैं किस तरह से मैं यहाँ पर रख रहा हूँ। इससे क्या होगा कि इसका जो टर्मिनल होगा तो वह कभी भी इसके बॉडी के साथ संपर्क नहीं होगा। अगर संपर्क नहीं होगा तो जाहिर सी बात इसमें करंट कभी भी नहीं आएगा। तो इसके बाद आपको इसका जो ऊपर का लोहे है इस तरह से आपको लगा लेना है। कॉइल के कॉइल के साइड से आपको लगाना है, ठीक है। कॉइल के आगे के जो सिरे है उसको मिलाते हुए आपको लगाना है और ऊपर का जो नट बोल्ट है उसे आपको लगाकर यहाँ पर टाइट करना है। ध्यान है दोस्तों, आपको इस तरह से आपको हाथों से ही टाइट करना है, जितना हाथों से हो सके उतना टाइट करना है, आपको प्लायर का यूज़ यहाँ पर नहीं करना है, ठीक है। इसके बाद इसका कॉइल के टर्मिनल को connection करना है यहाँ पर, तो आपको एक एक पट्टी को एक एक पॉइंट में यहाँ पर जोड़ना। तो इस तरह से पट्टी में होल रहता है, उसी यहाँ पर नट में घुसाकर एक नट डालकर यहाँ पर टाइट कर देना है। इसके बाद जो दूसरा पट्टी है दोस्तों उसे आपको दूसरे टर्मिनल में लगाकर यहाँ पर इसका जो बोल्ट है उसे लगाकर टाइट कर देना है। इस तरह से दोस्तों फाइनली हमारा जो electric iron का जो वायरिंग connection है वह कंप्लीट हो जाता है। अब इसके बाद इसका जो मेन वाला बोल्ट है उसे यहाँ पर लगाकर आपको सिंपली टाइट कर देना है। तो दोस्तों हमारा जो वायरिंग connection है वह फाइनल हो चुका है। अब इसके बाद बारी आता है इसका टेस्टिंग का। तो दोस्तों इसको टेस्टिंग करके हम आपको दिखाएंगे कि यह हीट हो रहा है या नहीं हो रहा। तो इस तरह से हम पहले इसको खड़ा करके रख लेते हैं और इसका जो सप्लाई वायर है ना दोस्तों इसे हम यहाँ पर सप्लाई देते हैं अपने स्विच स्विच बोर्ड में, ठीक है। तो हमने यहाँ पर सप्लाई दे दिया है। अब दो तीन मिनट बाद आपको दिखाते हैं। तो यहाँ पर दो तीन मिनट बाद हो चुका है। तो आप देख सकते हैं हम इसमें वाटर इसमें डाल रहे हैं, तो आप देख सकते हैं इसमें हीट हो चुका है, बुलबुले निकल रहा है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने electric iron का वायरिंग connection कर सकते हैं घर पर, ठीक है। तो चलो तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।